नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जेल वार्डर फायरमैन परीक्षा की, उसके बाद में हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की कुछ भर्तियों की, और अंत में हम लोग बात करेंगे दरोगा भर्ती नोटिफिकेशन की। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं जेल वार्डर फायरमैन परीक्षा की। काफ़ी विद्यार्थी इसके कट ऑफ की कट ऑफ के बारे में पूछ रहे थे और बहुत सारे विद्यार्थी इसके परिणाम के बारे में पूछ रहे थे। दोनों पर हम लोग चर्चा करेंगे। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं कि इसका जो परिणाम है वो कब तक आएगा। आज पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड के अधिकारियों ने इसके बारे में बता दिया है कि इसका परिणाम कब तक आएगा। जेल वार्डर और फायरमैन परीक्षा का परिणाम जनवरी के अंत तक आ जाएगा और फरवरी के दूसरे सप्ताह या प्रथम सप्ताह से ही इसकी दौड़ होगी, तुरंत दौड़ शुरू होगी, इसलिए आप लोग दौड़ना शुरू कर दीजिए। कितने नंबर होना चाहिए इसके लिए भी मैं बताऊंगा। ये आज ही का समाचार पत्र है अमर उजाला, और यहाँ पर लिखा है कि जेल वार्डर फायरमैन घुड़सवार भर्ती का परिणाम जनवरी के अंत तक। चार साल से अटकी जेल वार्डर फायरमैन और घुड़सवार पुलिस भर्ती का परिणाम जनवरी के अंत तक जारी कर दिया जाएगा। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, इसके ठीक बाद दौड़ कराई जाएगी, फिर अंतिम परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड के अध्यक्ष राजकुमार विश्वकर्मा ने बताया कि भर्ती बोर्ड का लक्ष्य है जनवरी में परिणाम घोषित करके फरवरी के पहले या दूसरे सप्ताह में दौड़ करा दी जाए दौड़ करा दी जाए। बहुत ही कम समय आप लोगों को मिलने वाला है। यहाँ पर नीचे लिखा है कि उनका कहना है कि इस भर्ती प्रक्रिया में पहले से ही काफ़ी विलंब हो चुका है, ऐसे में अब जल्द से जल्द परीक्षा परिणाम घोषित करके नौकरी देने की कवायद की जा रही है। उन्होंने बताया कि फरवरी के अंत तक सभी प्रक्रियाओं को पूरा करते हुए पुलिस मुख्यालय को सभी जरूरी दस्तावेज भेज दिया जाएगा। जेल वार्डर की जो ये भर्ती है उसमें तीन हजार छह सौ अड़तीस पद फायरमैन के, जेल वार्डर के तीन हजार छह सौ अड़तीस पद, फायरमैन के दो हजार पैंसठ पद और घुड़सवार के एक सौ दो पद हैं। तो दो चीज़ें तो स्पष्ट हो गई, एक तो परिणाम जनवरी के अंत में और जो दौड़ है वो फरवरी के लगभग दूसरे सप्ताह में या प्रथम सप्ताह से शुरू हो जाएगी। अब बात कर लेते हैं कट ऑफ की। कट ऑफ की बात करें तो मैं हमेशा से बताता रहता हूँ सभी में परीक्षाओं में कि जो कि कोई भी परीक्षा होती है तो वो दो तीन चीज़ों पर डिपेंड करती है उसकी कट ऑफ। एक तो ये है कि पदों की संख्या कितनी है, दूसरा सबसे बड़ा जो कारण होता है इफेक्ट करता है वो है पेपर का पैटर्न किस तरीके का है, और उसके बाद में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों की संख्या। तो अगर पदों की बात करें तो इसमें पाँच हज़ार चार सौ उन्नीस जो है पद थे, पाँच लाख चालीस हजार इसमें अभ्यर्थी थे जिन्होंने आवेदन किया था और एडमिट कार्ड जारी किया गया था। बताया यह जा रहा है कि लगभग पचास प्रतिशत अभ्यर्थी इस परीक्षा में बैठे हैं, लगभग आधे विद्यार्थी बैठे हैं। चूंकि ये जो परीक्षा थी वो काफ़ी पुरानी थी, जो 19 तारीख को परीक्षा थी उसमें लगभग 50 प्रतिशत पचपन प्रतिशत विद्यार्थी अपीयर हुए थे और जो दूसरे दिन की जो परीक्षा थी उसमें लगभग 40 प्रतिशत विद्यार्थी अपीयर हुए थे। कुल मिलाकर के 45 से 50 प्रतिशत के बीच में विद्यार्थी इस परीक्षा में बैठे हैं, लगभग ढाई लाख मान लिया जाए तो। एक तो पदों की संख्या भी कम नहीं होती है, चौवन सौ उन्नीस पद, और जो विद्यार्थियों की संख्या वो कम हो गई है। अगर पेपर की पैटर्न की बात करें तो पुलिस सिपाही के जो पेपर होता है उससे तो इसका पेपर स्टैंडर्ड था, मॉडरेट पेपर था, मतलब बहुत आसान पेपर नहीं था, इसको थोड़ा सा कठिन श्रेणी में रखा जाएगा अगर इस तरीके की भर्तियों की बात करें तो। जैसा कि आपने देखा होगा, हिंदी परंपरागत हिंदी नहीं आई थी, साहित्य के बहुत सारे प्रश्न पूछे गए थे, रीजनिंग ने भी विद्यार्थियों को काफ़ी छकाया, तो पेपर को बहुत ज़्यादा आसान बिल्कुल नहीं कहा जाएगा। तो इस हिसाब से कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाने वाली नहीं है। लगभग तेरह हज़ार पाँच सौ सैंतालीस अभ्यर्थी पास होंगे दौड़ के लिए और वन फोर्थ की निगेटिव मार्किंग भी थी। तो अब अगर हम लोग बात करें कट ऑफ की, तो जो जनरल की कट ऑफ है, जनरल की कट ऑफ होनी चाहिए जिन विद्यार्थियों का निगेटिव मार्किंग हटा करके पचासी प्रश्न के आसपास है, पचासी प्रश्न, वो विद्यार्थी सेफ है, वो विद्यार्थी दौड़ना शुरू कर दें। अगर ओबीसी के अभ्यर्थियों की बात करें, ओबीसी के, तो ओबीसी की जो कट ऑफ है वो 80 प्रश्न के आसपास हो सकती है, दो तीन प्रश्न आगे पीछे इसमें हो सकता है। और वहीं पर अगर हम लोग अनुसूचित जाति यानी एससी की बात करें तो एससी के जिन विद्यार्थियों अभ्यर्थियों के बहत्तर प्रश्न नेगेटिव मार्किंग को हटा करके सही है, वो अभ्यर्थी भी दौड़ करते रहें और इस परीक्षा में पास हो जाएंगे। एसटी के जो अभ्यर्थी उनकी बात करें, अनुसूचित जनजाति शेड्यूल ट्राइब की एसटी की, तो जो जिन अभ्यर्थियों का लगभग छाछठ प्रश्न सही है वो अभ्यर्थी दौड़ने जाएंगे। अब अगर महिलाओं की बात करें कि महिलाओं की कट ऑफ कितनी जाएगी, तो जिन महिलाओं का लगभग 70 से 75 प्रश्न सही है, 70 से 75 के बीच में है, वो महिलाएं सेफ हैं। तो ये कट ऑफ है जो विद्यार्थियों ने बताई है कमेंट बॉक्स में। जो जिस तरीके का पेपर का पैटर्न अगर उसकी बात करें तो हालांकि इसमें नॉर्मलाइजेशन भी होगा, कम से कम 10-5 नंबर का तो बड़े आराम से ऊपर नीचे होगा, क्योंकि किसी किसी शिफ्ट का पेपर खास तौर से दूसरे दिन वाला टफ था और किसी किसी शिफ्ट का पेपर कंपेरिजन यानी तुलना में आसान था। तो अगर जिन अभ्यर्थियों के 10 या यानी कि 4 या 5 प्रश्न कम हो या ज़्यादा हो, वो भी दौड़ना जारी रखें, उनका भी चयन हो सकता है। हम लोगों ने देखा यूपी ट्रिपल एस सी की जो लोअर की परीक्षा हुई थी, लोअर 2019 प्री, उसमें 24-24 नंबर विद्यार्थियों को अतिरिक्त मिल गए थे।
और इसी तरीके से इसमें भी जिन शिफ्ट का नंबर पेपर जो कठिन था उन विद्यार्थियों के नंबर बढ़ भी सकते हैं। अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने आज दो नोटिस जारी किया है। जो विद्यार्थी पीसीएस प्री में पास हुए हैं, जिनको मुख्य परीक्षा दे, देनी है, आवेदन पत्र यानी मुख्य परीक्षा का जो आवेदन पत्र भरा जाता है उसमें अगर कोई कमी रह गई हो तो वो अभी भी वेबसाइट पर जाकर के उसको पूरा कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है और इसकी जो डेट है वो 24 तारीख है, ठीक है। तो जो अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा दे रहे हैं वो इस नोटिस को जरूर देख लें। इसके बाद में जो अगली सूचना है वो है एक परिणाम की। आज उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने प्राविधिक शिक्षा विभाग का एक परिणाम जारी कर दिया है। प्रवक्ता विद्युत अभियंत्रण भर्ती का नाम है, लिखा प्रवक्ता विद्युत अभियंत्रण, विज्ञापन संख्या एस बारह आब्लिक ग्यारह, चालीस पद अनारक्षित। यहाँ पर लिखा टोटल जो पद थे वो अस्सी थे, चालीस पद जनरल के, इक्कीस पद उत्तर प्रदेश के ओबीसी के और सत्रह पद अनुसूचित जाति के, दो पद अनुसूचित जनजाति के। ये जो परिणाम है वो जारी कर दिया गया है और यहाँ पर उनका विद्यार्थियों का नाम, रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर और श्रेणी इत्यादि भी यहाँ पर दिया हुआ है। इसके बाद में अब अगली जो सूचना है वो है दरोगा भर्ती नोटिफिकेशन की। दरोगा भर्ती नोटिफिकेशन के बारे में मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि विद्यार्थी ट्विटर अभियान के साथ साथ में कुछ और भी प्रयास कर रहे हैं, अतिरिक्त प्रयास कर रहे हैं, जैसे जनप्रतिनिधियों से मिलना और पुलिस के अधिकारियों से मिलना। और मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों से बताया था कि पुलिस एवं पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड के कुछ अधिकारियों से मिलने का जो मीटिंग है वो 21 तारीख को होनी है, तो वो 21 तारीख नहीं है, वो 22 तारीख को होनी है। मीडिया के कुछ अधिकारी और कुछ विद्यार्थियों के साथ में मीटिंग है और दरोगा भर्ती के विज्ञापन के बारे में, तो आज नहीं, इसकी जानकारी कल मिल जाएगी। कल शाम तक मैं इसका एक डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा और आपको बताऊंगा कि अधिकारियों से क्या जानकारी मिली और ये जो नोटिफिकेशन है वो अभी तक क्यों नहीं आ रहा है और नोटिफिकेशन कब तक आएगा, ये पूरी जो जानकारी है कल मिल जाएगी। तो ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, आपके काम का हो, तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।